Hello friends, मैं doctor Umesh Kohli, senior cardiologist, Accord hospital Faridabad से आपसे बात कर रहा हूं। आज हम healthy talks with Shafiq Khan के साथ आज हम जो टॉपिक पे बात करने वाले हैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। बीस से चालीस साल के युवा में Heart Attack क्यों आता है और इससे कैसे बचा जाए, ये आज का टॉपिक है। बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, बड़ा ही जिसे कहते हैं इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। आजकल आए दिन जैसे हम न्यूज़ देखते हैं या अखबार पढ़ते हैं तो देखते हैं कि कोई सेलिब्रिटी चालीस साल का है, पैंतीस साल का है, सडनली जिम में या काम करते हुए या रात को सोते समय सुबह देखा कि वो उठ नहीं पाया है, तो सडन Heart Attack ऐसे लोगों में क्यों आता है, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। जैसे कि हम जान रहे हैं कि आजकल की जो हमारी जो डे टू डे लाइफ है बहुत ही स्ट्रेस से, टेंशन से भरी हुई है। ज़्यादातर लोग आप देखेंगे मोटे हैं, ब्लड प्रेशर है उनको, स्मोकिंग करते हैं, डाइट का कोई जिसे कहते हैं नियम नहीं है। ऐसे में Heart Attack से कैसे बचा जाए, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो सबसे इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं कि हमें जो है अपनी डाइट का जिसे कहते हैं बहुत अच्छे से ख्याल रखना है, अपने वेट को नियंत्रण में रखना है। स्मोकिंग जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो है स्मोकिंग। यंगस्टर्स में स्मोकिंग एक सबसे बड़ा कारण है Heart Attack का। तो स्मोकिंग से बिल्कुल दूर रहना है और जो लोग स्मोक करते हैं उनको उससे निवारण करना है, उनको उससे स्मोकिंग से हटाना है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है स्ट्रेस। स्ट्रेस आजकल के ज़माने में वर्क स्ट्रेस हो, घर का स्ट्रेस हो, फाइनेंशियल स्ट्रेस हो, ये एक बहुत बड़ा जिसे कहते हैं हमारी लाइफ पे टोल ले रहा है। तो स्ट्रेस से कैसे बचें, स्ट्रेस को अपनी ज़िंदगी से निकालें, ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि हमें स्ट्रेस से दूर रहना है। अगर हम स्ट्रेस से दूर रहेंगे तो हमें बी पी की, शुगर की, हार्ट डिजीज़ से हम बच सकते हैं। और तीसरा इम्पॉर्टेंट चीज़ है हमारे को physical activity, exercise. So fitness जिसे हम कहते हैं ना कि फिट रहेगा इंडिया तभी आगे बढ़ेगा इंडिया, तो इसलिए फिटनेस बहुत ज़रूरी है। डेली मैं चाहूँगा कि हम सब लोग कम से कम तीस से चालीस मिनट एक्सरसाइज करें, योगा करें, रिलैक्सेशन टेक्निक अपनाएं, मेडिटेशन करें, जिससे हमारा बॉडी का स्ट्रेस, माइंड का स्ट्रेस ये हमारे से दूर रहे। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट और है कि हमारे को अपनी डाइट का ध्यान रखना है। आजकल की बिजी लाइफ में कोई भी इंसान डाइट का ध्यान नहीं कर पाता है, उसके ना खाने का, नाश्ते का कोई टाइम है, ना डिनर का कोई टाइम है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है अगर हम डाइट अपनी ठीक टाइम पे लेंगे तो हमारे वेट हमारे कंट्रोल में रहेगा, हमें जो मेटाबॉलिक डिजीज़ हैं, ब्लड प्रेशर, शुगर, उससे हम बच सकते हैं। और डाइट में हमको क्या लेना है ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें जो फैटी फूड्स हैं, डीप फ्राइड चीज़ें हैं, शुगरी प्रोडक्ट्स हैं, उसका सेवन जो है बहुत नियंत्रण से करना है, उसको अवॉइड ही करना है। तो हमें फ्रेश फ्रूट्स लेने हैं, वेजिटेबल्स लेनी है, नट्स लेने हैं जो हमारी बॉडी जो न्यू जो हमारी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स को बढ़ाते हैं और हमारे को फिटनेस देते हैं। तो ये सब चीज़ें अगर हम डाइट में लेंगे और एक्सरसाइज करेंगे तो हमारा जो फिटनेस लेवल अच्छा रहेगा और फिटनेस अगर अच्छी रहेगी तो हम हार्ट डिजीज़, Heart Attack से ज़रूर बच सकते हैं। Thank you.